भारत में अशांत क्षेत्रों का ख्याल आते ही जितनी जल्दी से कश्मीर का ख्याल आता है, उतनी जल्दी से नागालैंड का ख्याल नहीं आता है। आपको जानकर अचरज होगा कि नागा विरोध भारत ही नहीं, दुनिया का सबसे पुराना समय से चला आ रहा विरोध है। भारत की कल्पना में खुद को अलग थलग महसूस करना नागा विरोध का सबसे बड़ा कारण है। आसान शब्दों में इसे ऐसे समझिए कि भारत का ख्याल आते ही जितनी जल्दी उत्तर भारत और दक्षिण भारत का ख्याल आता है, उतनी जल्दी भारत के पूर्वी इलाकों का ख्याल नहीं आता है। यही नागाओं की अपनी पहचान की लड़ाई लड़ने के लिए मजबूर करता है। कई बार की बातचीत के बाद भी इस बार भी नागा शांति समझौता अपने अंतिम मुकाम तक नहीं पहुंच पाया। इस बात पर अड़ गया कि उसे अलग संविधान और झंडा चाहिए। आइए बहुत संक्षेप में नागा आंदोलन के इतिहास से रूबरू होते हैं। भारत के पूर्वी इलाके पर आजादी से पहले राजाओं का राज चला करता था। यह इलाका कई तरह की जनजातियों की बसावट से भरा हुआ था, जिनकी जीवन शैलियां एक दूसरे से बहुत अलग थी। यानी भाषा, रहन सहन, परंपराओं, निष्ठाओं और आस्थाओं में यहाँ की जनजातियां एक दूसरे से अलग थी। अपनी पहचान को सबसे अहम हिस्सा मानकर खुद को जताने की इच्छा जिस तरह से दूसरे समुदायों में होती है, ठीक ऐसे ही इनके अंदर भी थी। यह भी नहीं चाहते थे कि इनकी पहचान पर खतरा मंडराए। आजादी के बाद लकीरें खींचकर जिस तरह से पूर्वी भारत को बांट दिया गया, वहीं से पूर्वी भारत में बहुत सारी परेशानियों का जन्म हुआ जो अब तक बरकरार हैं। नागा जनजाति के साथ भी यही हुआ। नागा एक अकेली कौम का नाम नहीं है, यह जनजातियों के समूह का नाम है। हर जनजाति अपने आप में अनोखी होती है, लेकिन कुछ बातें इन्हें एक दूसरे से बांधती है। नागा पहाड़ों पर रहा करते थे, जिन्हें नागा हिल्स कहा जाता था। ये पहाड़ संसाधनों से पटे पड़े थे। अंग्रेजों की चाह थी कि वह इन संसाधनों पर कब्जा जमा लें। आधिकारिक तौर पर साल 1881 में नागा हिल्स ब्रिटिश भारत का हिस्सा बन गया। लेकिन नागा ब्रिटिश भारत का हिस्सा अपनी मर्जी से नहीं बने थे। इनके साथ भी जबरदस्ती की गई थी, जैसा कि साम्राज्यवादी ताकतें अपने उपनिवेशों के साथ किया करती थीं। साल 1918 में नागाओं ने आपस में मिलकर नागा क्लब बनाया। जब भारतीय प्रशासन के सूरत हाल का जायजा लेने साइमन कमीशन आया तो नागाओं ने कहा कि हमें हमारे हाल पर छोड़ दिया जाए, हम जैसे जीते आ रहे हैं वैसे ही जीना चाहते हैं। साल 1946 में अंगापी जापो फिजो की अगुवाई में नागा नेशनल काउंसिल बना। शुरुआती समय में इनका कहना था कि नागा हिल्स के तौर पर ये भारत में रहेंगे, लेकिन अपने शासन चलाने के तरीकों को वह खुद तय करेंगे, यानी वह स्वायत्त रहेंगे। लेकिन आजादी के ठीक पहले फिजो इससे मुकर गए। 14 अगस्त 1947 को नागाओं ने खुद को आजाद घोषित कर दिया। उसी दिन पाकिस्तान भी बना। सबका ध्यान पाकिस्तान पर था। पाकिस्तान बनने की शोरगुल में यह बात दब गई। पाकिस्तान को तो देश के तौर पर मान्यता मिली, लेकिन नागाओं को नहीं मिली।
भारत के संविधान बनने के एक साल बाद नागा नेशनल काउंसिल की अगुवाई में नागा गुटों ने रेफरेंडम करवा लिया। रेफरेंडम, जिसे आम लोगों के बीच जनमत संग्रह और रायशुमारी कहा जाता है, जिसका नाम आते ही नेहरू की याद आती है, आधिकारिक तौर पर उस समय नागा समूह असम राज्य के अंदर आता था। रायशुमारी के बाद यह पता चली कि 99% से अधिक नागा आजाद रहना चाहते हैं और आजाद नागालैंड चाहते हैं, लेकिन भारत सरकार ने इस रेफरेंडम को मानने से इनकार कर दिया। इसके बाद नागाओं की हिंसा जारी रही, झड़पें बढ़ती चली गईं, वे अपनी आजादी के लिए लड़ते रहे। 22 मार्च 1952 को फिजो ने भूमिगत नागा फेडरल गवर्नमेंट और नागा फेडरल आर्मी बना ली, यानी देश के अंदर देश और हर देश की अपनी अपनी फौजें। लड़ाइयां हुई, नागाओं ने जंगलों में छिपकर लड़ाइयां लड़ी, छापा मार लड़ाइयां लड़ी। साल 1958 नागा गुस्से से निपटने के लिए भारत सरकार ने 1958 में सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम अफ्स्पा बनाया। यहीं से अफ्स्पा कानून की शुरुआत होती है, जिसे बाद में जाकर कश्मीर पर लागू किया जाता है। और आम आवाम को लगता है कि कश्मीर में पनप रहे आतंकवाद को उखाड़ने के लिए आफ्सपा का कानून आया था। जब फौजी हरकतें तेज हुईं तो नागा गुटों के नेता उस समय के पूर्वी पाकिस्तान से होते हुए लंदन चले गए, लेकिन फौजी बंदूकों से कहां कभी कोई हल निकलता है। यहां भी यही हुआ। लड़ाइयों से थकने के बाद पक्षकारों को शांति के लिए मेज पर बैठना पड़ा। साल 1963 में असम से नागा हिल्स जिले को अलग कर नागालैंड राज्य बना दिया गया। नागा लोगों को ज्यादा हक दिए गए। देश के संविधान में संशोधन करके अनुच्छेद 371A जोड़ा गया, जिसके मुताबिक केंद्र का बनाया कोई भी कानून अगर नागा परंपराओं, मतलब नागाओं के धार्मिक सामाजिक नियम, उनके रहन सहन और पारंपरिक कानून से जुड़ा हुआ है, तो वह राज्य में तभी लागू होगा जब नागालैंड की विधानसभा बहुमत से उसे पास करा देगी। यानी नागा लोगों के संस्कृति को सुरक्षित रखे जाने का भरोसा दिया गया। इस दौरान नागा समुदाय में ईसाई मिशनरियों का भी प्रभाव हावी हो रहा था। जनजाति लोग बहुत तेजी से ईसाई धर्म अपना रहे थे। साल 2011 के सेंसस के तहत नागालैंड की पूरी आबादी में ईसाई धर्म की आबादी तकरीबन 90% हो चुकी है। नागालैंड राज्य बनने के बाद भी नागा गुटों और भारत सरकार के बीच संघर्ष जारी रहा। भारतीय राज्य के निशाने पर NNC, NFG और NFA रहे, लेकिन यह जंग थी। भारतीय सेना जितनी मजबूत होती, नागा समुदाय भारत से उतना दूर चला जाता। जिनके परिजन इस संघर्ष में मारे जाते, वह खुद को भारत से बहुत दूर कर लेते। यह बात दोनों पक्षों को समझ में आ रही थी, इसलिए फिर से शांति की पहल छिड़ पड़ी। इंदिरा गांधी की सरकार थी। 11 नवंबर सन 1975 को शिलोंग समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए NNC नेताओं का एक गुट सरकार से मिला, जिसमें हथियार छोड़ने पर सहमति जताई गई। यह भी कहा गया कि वह अलग राज्य की मांग नहीं करेंगे, भारतीय संविधान के अंदर ही रहेंगे। लेकिन नागा समुदाय के विरोध की सबसे बड़ी परेशानी यह थी कि इनमें बहुत सारे गुट थे।
सब खुद को प्रमुख समझते थे। सबका यह मानना था कि वे नागा समुदाय के हितों के संरक्षक हैं। इसलिए लड़ाई केवल भारत सरकार और नागा समुदाय के बीच ही नहीं थी, लड़ाई नागा समुदाय के अंदर भी थी, जिनसे भारत सरकार को संतुलन बिठाना था। एनएनसी और एनएफजी का एक समूह इस समझौते से साफ दूर हो गया। एनएनसी के मेंबर थुइनालेंग मुइवा समझौते के वक्त चीन में थे। इन्होंने एनएनसी और एनएफजी के तकरीबन 140 सदस्यों के साथ शिलोंग समझौते से साफ इनकार कर दिया। इस गुट ने 1980 में National Socialist Council of Nagaland का गठन किया। साल 1988 में एनएससीएन में दो फाड़ हो गया। खापलांग ने एनएससीएन से अलग होकर एनएससीएन के बना लिया। के यानी खापलांग। खापलांग के अलग हो जाने के बाद जो एनएससीएन बचा वह कहलाया NSCN IM। आई यानी इसाक और एम यानी मुइवा। NSCN IM ने ग्रेटर नागालिम की मांग जमकर उठाई। ग्रेटर नागालिम यानी वह पूरी जमीन जिस पर पूरी तरह से नागाओं का हक है। इसमें आज के नागालैंड सहित अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, असम और म्यांमार के इलाके आते हैं। मानवाधिकार कार्यकर्ता और वकील नंदिता हक्सर कहती हैं कि भारत सरकार के इंटेलिजेंस ने नागा समुदाय को बांटने की बहुत अधिक कोशिश की और इसमें सफल भी रही। इसलिए एनएससीएन के बाद बहुत सारे गुट सामने आए और सबने अपने आप को नागा समुदाय की प्रतिनिधिकर्ता के तौर पर प्रस्तुत किया। और अब भारत सरकार को ही सबसे अधिक परेशानी होती है कि वह किस गुट को नागा प्रतिनिधि मानकर बातचीत करे। NSCN IM ने भारत सरकार के साथ पहला शांति समझौता साल 1997 में किया। ये नागा विरोध के इतिहास में एक महत्वपूर्ण पड़ाव था। 1997 के बाद से NSCN IM ने लगातार सरकार से बातचीत की है। 3 अगस्त 2015 में नागा शांति समझौता का फ्रेमवर्क ऑफ एग्रीमेंट बना, यानी समझौते के लिए ऊपरी तौर पर एक खाका बना। NSCN IM के अलावा नागालैंड में कम से कम 6 और हथियारबंद संगठन है जिनसे सरकार शांति के लिए बातचीत करती है। इन 6 संगठनों के प्रतिनिधि संगठन नागा नेशनल पॉलिटिकल ग्रुप्स कहलाते हैं। इस खाके में यह कहा गया कि सरकार एक ही समझौता करेगी, सभी पक्ष भारतीय संविधान की संप्रभुता को अपनाएंगे, नागा गुटों का पुनर्वास होगा, नागालैंड की सीमा में कोई हेरफेर नहीं होगी और ऐसी तमाम तरह की शर्तों के आधार पर बातचीत हो रही थी। बीते 31 अक्टूबर 2019 को इस शांति समझौते पर हस्ताक्षर होना था, लेकिन शांति समझौता नहीं हुआ। नागा गुट दो बातों पर अड़ गए हैं कि उन्हें एक अलग संविधान चाहिए और एक अलग झंडा चाहिए। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक NSCN IM इस बात पर सहमत हो चुका है कि अगर सांस्कृतिक अवसर पर भी उन्हें अपने झंडे का इस्तेमाल करने दिया जाएगा तब भी चलेगा, लेकिन दूसरे नागा गुटों का कहना है कि उन्हें हर मौके पर अपने झंडे का इस्तेमाल करने की आज़ादी दी जाए।
भारत सरकार यह देना नहीं चाहती। इसका मतलब यह नहीं है कि शांति समझौता ठंडे बस्ते में चला गया है, यह अब भी जारी है। नंदिता हक्सर कहती हैं कि कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटाए जाने के बाद इस समझौते को होने में दिक्कत आ रही है। नागा गुट अब कठोर मांग रख रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि कहीं उनका भी हश्र कश्मीर जैसा ना हो, इसलिए अलग संविधान और झंडे की मांग कर ली जाए। नागा शांति समझौता की खबरों के साथ मणिपुर का भी जिक्र आता है। मणिपुर का उत्तरी सिरा नागालैंड से जुड़ता है। मणिपुर का उत्तरी सिरा पहाड़ीनुमा इलाका है जहां नागा जनजाति रहती है। यहां रहने वाले लोग भी नागा आंदोलन से खुद को जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। यानी नागा गुटों से मणिपुर के नागाओं के अच्छे खासे संबंध हैं। National Socialist Council of Nagaland के अगुआ मुइवा मणिपुर के पहाड़ी इलाकों से ही आते हैं। मणिपुर में घाटी में रहने वाली आबादी पहाड़ी आबादी की तुलना में ज्यादा है। नागा जनजातियां ईसाई धर्म को मानती हैं तो घाटी में रहने वाले अधिकतर लोग हिंदू हैं जो मैतई समुदाय से आते हैं। माना जाता है कि तनाव व टकराव की जड़ें दोनों समुदाय के बीच लंबे समय से उपजे भरोसे में कमी में छिपी हुई हैं। सरकार, पुलिस और नौकरशाही में घाटी के हिंदुओं का बहुमत है। पहाड़ों पर रहने वाली नागा और दूसरी जनजातियों को लगता है कि सरकार उनकी जमीन पर कब्जा ना कर ले या कोई ऐसा कानून ना ले आए जिससे उनकी स्वायत्तता और जीवनशैली पर संकट आ जाए। इसी आशंका से उपजा अविश्वास कई बार हिंसा का रूप ले चुका है। अब सवाल यही है कि क्यों मणिपुर की सरकार सहित 15 प्रमुख दलों ने सीमाओं की फेरबदली करने से केंद्र सरकार को आगाह किया है। इस पर केंद्र को ज्ञापन पत्र भी सौंपा है। इसका जवाब यह है कि मणिपुर का तकरीबन 92% इलाका पहाड़ी है और 8% घाटी में है। अगर ग्रेटर नागालिम के तहत सीमाओं को बदला जाता है तो आशंका है कि मणिपुर को बहुत अधिक नुकसान सहना पड़ सकता है। इसके अलावा दूसरा कारण है मणिपुर का शेष भारत से जुड़ने का रास्ता। शेष भारत से मणिपुर को जोड़ने वाले दो ही रास्ते हैं और दोनों मणिपुर के नागा बहुल पहाड़ी इलाकों से गुजरते हैं। पहला है नागालैंड के दीमापुर से मणिपुर के उत्तरी सिरा की तरफ आने वाला रास्ता, जिसे NH 37 कहा जाता है, और दूसरा है असम के सिलचर के सहारे मणिपुर के दक्षिणी सिरे की तरफ आने वाला रास्ता, जिसे NH 2 कहा जाता है। आरोप रहा है कि नागा गुटों ने मणिपुर के लिए मौजूद इस भौगोलिक परेशानी का खूब फायदा उठाया है। रास्ते पर नाकेबंदी कर जरूरी सामानों को रोक दिया है, जबरिया वसूली का धंधा चलाया है, गैर कानूनी कर वसूले हैं। इसलिए मणिपुर ने नागा समझौते की आवाज उठते ही यह बात कहनी शुरू कर दी है कि समझौते के साथ गलत तरह के धंधे भी बंद कर दिए जाएं। शुक्रिया।